तो चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है। Is the relation R defined on the set Q of non zero rational number ठीक है तो क्यू अपना सेट क्या है? नॉन ज़ीरो rational numbers हैं। By x related to y x y equals to one तो अपना रिलेशन क्या है? X y is equals to one ठीक है। तो हमें क्या बताना है कि ये equivalence relation होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो equivalence relation के लिए सबसे पहले अपन रिफ्लेक्सिव चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो रिफ्लेक्सिव के लिए क्या होगा कि इसमें आ, ये अगर मैं x कॉमा x ले लूँ तो ये इसको बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। तो देखा जाए तो अगर मैं इसमें पुट करता हूँ तो क्या हो जाएगा, x square equals to one हो जाएगा और x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, प्लस माइनस वन। तो ये सिर्फ x equals to plus minus one के लिए आ, ये क्या कहते हैं सेटिस्फाई करेगा, और बाकी जैसे कि इसने क्यूब अपना क्या बोला है, नॉन जीरो rational number, तो two three four by five six by eight इन सब के लिए नहीं करेगा, सिर्फ x equals to plus minus one के लिए रिलेशन सेटिस्फाई करेगा। तो ये रिफ्लेक्सिव तो दूर दूर तक नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से अपने को पता चल गया कि equivalence relation तो नहीं है। फिर भी चलो एक बार सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव चेक कर लेते हैं, बस ऐसे ही चेक करने के लिए, ठीक है। ये तो हंड्रेड परसेंट हो गया कि ये रिफ्लेक्सिव नहीं है तो मतलब इक्विवेलेंस भी नहीं होगा। अब देखते हैं सिमेट्रिक। अगर मान लो कि x कॉमा वाई आर को बिलोंग करेगा तो हमको ये बताना है कि y कॉमा x करेगा कि नहीं करेगा। देखो ये तो ऑब्वियस है। देखो अगर एक्स वाई को बिलोंग करेगा तो एक्स वाई क्या सेटिस्फाई करेंगे कि x y equals to one होना चाहिए, ठीक है। और अगर ये सेटिस्फाई करता है तो इसको क्या होगा कि y x equals to one होना चाहिए। देखो ये दोनों सेम बात नहीं लिखी हुई है, दोनों सेम ही तो बात है, बस y को पहले लिख दिया x को बाद में लिख दिया है ना। तो हाँ ये सिमेट्रिक भी होगा। और अब बात करते हैं चलो ट्रांजिटिव की। तो ट्रांजिटिव में अपन दो एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। मान लो x कॉमा वाई है वो आर को बिलोंग कर रहा है और एक कोई y कॉमा z है वो भी आर को बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो अगर x कॉमा वाई अगर आर को बिलोंग करता है तो क्या कंडीशन बनेगी, एक्स वाई को वन होना पड़ेगा और यहाँ पे अगर ये बिलोंग कर रहा है तो क्या होगा, वाई जेड को वन होना पड़ेगा, ठीक है। और अब हम, हम क्या चाहते हैं कि एक्स, हम क्या चाहते हैं अगर ये ट्रांजिटिव होगा तो एक्स कॉमा जेड भी आर को बिलोंग करेगा कि नहीं करेगा चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो एक्स और जेड में कोई इक्वेशन निकालनी होगी। देखो अगर एक्स कॉमा जेड अगर आर को बिलोंग करेगा तो इक्वेशन क्या बनेगी, x z equals to one. तो अगर ये इक्वेशन अपनी यहाँ से आ जाती है, इन दोनों को सॉल्व करके अगर ये इक्वेशन आ जाती है तो it means x comma z R को बिलोंग करेगा यानी ट्रांजिटिव हो जाएगा। लेकिन अगर ये इक्वेशन नहीं आती तो it means x comma z does not belongs to this relation, it means ये ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। तो चेक कर लेते हैं। देखो ये पहली इक्वेशन है और ये दूसरी इक्वेशन है, इसमें से मेरे को वाई हटाना है तो मैं क्या करता हूँ इन दोनों को डिवाइड कर देता हूँ। फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, x y upon y upon z is equals to one upon one, ठीक है। तो देखो y से y कट जाएगा, क्या आ गया x upon z equals to one आ गया। और अपन को लाना क्या था, x into z equals to one लाना था। तो ठीक है, ये दोनों सेम तो बिल्कुल नहीं है, it means x comma z does not belongs to this relation, it means ये ट्रांजिटिव नहीं है, ठीक है। तो इट मीन्स ये हंड्रेड एंड टू परसेंट हो गया कि अब ये इक्विवेलेंस तो होगा ही नहीं।